नमस्कार विद्य थिमित्रो अजना अपड़ा विडियो मां धोरण अग्यार सेसी विभाग मां प्रक्रन नंबर बे असरकारक पत्र वेहवारा ने तेनी जुदी-जुदी सेलियों नी चर्चा करिये छे अजनो आपड़ो प्रस्न सात्मों छे सात्मा प्रस्न मां अपड़े वानिज्यक पत्रों नी सेलियों विडियों से चर्चा करवाना छे अगवना विडियो मां पन वानिज्यक पत्रों नी सेलियों नी चर्चा करिया ते वानिज्यक पत्रों धंदादारी हेतु माटे लखवा माँता निश्चित मारखा मा निश्चित पधती मुझब पत्रों लखाई छे तेने वानिज्यक पत्रों तरीके ओलखिये छे अथ्वा तो बिजिरीते कईये तो धंदाना प्रचारने प्रसार माटे लखवा माँता पत्रों ने वानिज्यक पत्र कहवा मावे छे जरे वानिज्यक पत्रों धंदादारी पेडि लखती होई छे तेरे वानिज्यक पत्रों लखवा माटे धंदादारी पेडियों जुदी-जुदी सेलियों नो उप्योग करे छे असेली नो आधार कई सेली मुझब पत्र लखुओ तेनो आधार छे ए पेडी नी रूदी उपर होई छे प्रथा उपर होई छे अनुकुरता उपर आधार राखे छे तो जुदी-जुदी सेली ओनी आपने चर्चा करिये तो दुनिया मा छे के वानिज्यक पत्रों ल बिजनेस लेटर पन केवा मावे छे आ स्टाइल ओफ बिजनेस लेटर इतले के जुदी-जुदी स्टाइल थी वानिज्यक पत्रों छे ए वेपारी पेडियों लखे छे तो हवे वेपारी पेडियों कई सेली नो उप्योग करे छे छो सेली के जेना संदर्व मा एक नो अजे बाकी ना अमुक नमुना वो दोरी अने बाबतों तम ने समझा ली तो कई-कई सेली थी पत्रों लखाई छे तो एनी चर्चा करी अच्छ सेली ओ छे पेलू छे धर फुली ब्लोग्ड फोम मोडिफाइड ब्लोग्ड फोम पच्छी त्रीजू छे धर सेमी इंदेंटेड फोम चोथू छे फुली इंदेंटेड इंदेंटेड फोम पच्छी मुन छे हेंगिं इंदेंटेड फोम अने छट्थू छे द नोमा फोम तो वानिजक पत्रो लखवा माटे दंदादारी पेडियो वानिजक पेडियो छसेली नों प्योग करे छे तेलू छे द फुली ब्लोक्ड फोम जेने पूर्ण ब्लोक सेली पन केवाई छे बिजू छे द मोडिफाइड ब्लोक्ड फोम जेनी सुधारेल ब्लोक सेली पन केवाई छे त्रीजू छे अर्ध इंडेंटेड फोर्म अठ्वा तो सेली जिने सेमी इंडेंटेड फोर्म पं किये छे पच्छी चोत्वु छे फूली इंडेंटेड पूरूना इंडेंटेड सेली पं गुज्राति मा बोले छे पांच मूँ छे हेंगिंग इंडेंटेड फोर्म अथ्वा तो हेंगिंग इंडेंटेड सेलीफन के भाई अनि छट्टू नोमा फोर्म नोमा नू पुरू नाम छे नेशनल ओफिस मेनेजमेंट एसोसियेशन तो अच्छो रित्मु जब वानिज्यक पत्रों लखवा मावे छे तेनी अंदर में एक नमूनो पेली सेली मा लेक्तो तो फुल ब्लोग रफोम नी अंदर अजे आपने बिजा नमूनानी चर्चा कर सो अने दिनी साथे नोमानी पन चर्चा करी ले सो जेती करी अने तामने ख्याल आवे तो अच्छों सेली ओ दरेक वानिज्यक पत्रों लगती वक्ते धंदादारी पेलियों कोता नी अनुपुडता प्रथा मुझब रीत रिवाज मुझब छे जुदी-जुदी सेली ओनों उपियोग करे छे आजूनिक पद्धती गणे छे फुली ब्लोग्ड फॉर्म ली अंदर चर्चा करी ती ते मुझब दरेक विकरतों डाबी बाजु ये थी सरू कराई छे आ सिली नी सौथी मुटी नबलाई कोई होई तो ए छे के पत्र नो जमनों भाग छे खाली लागे छे तांकि दरेक बाबतों छे डाबी बाजु दर्शावाई छे पच्छी मौनिफाइड ब्लोग्ड फोम नी आजे आपने चर्चा करवाना छे अने तेनी अंदर आपने चर्चा कर सूँ के आ एक पत्र लेखन नी सौथी प्रचलित पध्धती छे आ पध्धती नी अंदर तारिक समापन साय ने होदों जमनी बाजु दर्शावाई छे जरे अंतरि सरनामू छे संबोधन छे पत्र नो मुख्य भाग छे ए पत्र नी डाबी बाजु ये दर्शावाई छे तेथी पत्र छे ए बेलेंस लागे छे कंके अमा फुल ब्लोग सेली नी जेम दरेक वस्तु ओ डाबी बाजु नथी दर्शावाती अने आप अध्धती खास करी ने व विराम चिनों नो उप्योग करा थो नथी जेरे से मि अन्द नी अनडर पन जिके AM compassionate दर्शावाई छे ए खाच पाड़ी ने दर्शावाम आवे छे अने आनी अन्दर विराम चिनों नो उप्योग नथी था तो ज़रे fully प्रचली ने अंदर खाच पाड़ी ने दर्सावाई छे विराम चीनों नो उप्योग कराई छे त्यार पच्छी हिंगेंग इंडेंटेड सेली नी अंदर जिकें बाबतों दर्सावानी छे आखास करी ने सेल्स लेटर मां पद्धती नो उप्योग था तो अजे दुनिया मा आ प्रचलीत छे आ पद्धती छे ए ओची प्रचलीत छे खास करी ने एक समय सेल्स लेटर लखवा मा आउता त्यारे धंदाना प्रचार माटे ना जे पत्रों लखाता तेमी अंदर आ हेंगिंग इंडेंटेड सेली नो उप्योग करा तो अनी अंदर प्रथम लिटी छे हा आंदाडी ने लखाई छे बाकी नी बधि लितियो छे , खाच पाडी ने लखाई छे. इतले एउ ललागे कि प्रथम लिटीत सा थे बाकी नो ल खान चे लटकतु होई कि लुग खास करी ने आ पत्र टाइप करवा मा थोडोप मुश्केल ही छे टैप इस्टनी कामगीरी छ फिर जीरे आ पद्धती छे ए उप्योग मा नथी रई एक समय आ पद्धती नों सेल्स लेटर माटे उप्योग था तो अने वर्तमान समय मा खास करी ने अमेरिका आने इंगलेन मा नोमा पद्धती थी वानिजेक पत्रों लख्वा मा वे छे आ पद्धती नी अंदर संबोधन अने समापन नों उप्योग न थी था तो बाकी आज सेली छे ए फुल ब्लोक सेली जेवी छे कंके दरेक वस्तुगों छे ए पत्रनी डाबी बाजुए दरसावाई छे तो हवे आजे एक विजय नमुनानी चर्चा करी लेए अने तेना आधरे चर्चा तरसूं प्राम मेर नम्यवी जे ए're वज़ आज मेर रेवे गडिया, यह अने ए इक वांदर přावननि त exists ए और के वैश् unnecessarily डे प imm踏 पे ए विज़ है टूंस मेर सक्षे लरा पलाइ़ ूनिक सबस्क्तर दो हूंक्तर सेली ज़ूंसाम वी ज़ खे लावे चुसा अना तार सबस्टार बस्टार को वे असे दिनो नाम छे तो मोडिफाइड ब्लोक्ड फोर्म सुधारियल ब्लोक्ड सेली आप दती नी अंदर आपने जोसु तो सिर्शक पत्रना मध्यमदर्सवमाउसे त्यार पच्छी तारीक च्छे ए पत्रनी जम्ने बाद्यू ये दर्सवमाउसे अंत्रिक सर्ना मूँ त्यार पच्छी संबोधन त्यार पच्छी पत्रनों मुख्या भाग हुआ हो गुआ हो गुम पत्रनों मुख्यू झाल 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 तो अपने अजे नमूनों दोईरों छे तेना संदर्भ मां किटली कबाबातों समझी लए खासकरी ने पेलो नमूनों हतो तमने जोसो तो तमने ख्यालाव से जेनू नाम हतो फुली ब्लोग्ड फोर्म अथो फुल ब्लोग्ड सेली जेने केवाई गुजराती मां आ पद्धती मां दरेक बाबतों छे ए डाबी बाजो ये दर्सावा माउती पन में चोख़ट पन करीती वाने जेक पत्र लगती वक्ते काईमी भागों के जेनों पत्र मां नियमित प्रमाणे उपियोग कराई छे नमुनों अविरिते जे दोर्वानों होई परन्तु समझ माटे किटलिक बाबतों दर्सावा उचोँ जेनके सवथी पेला सिर्षक आउसे तो दरेक पत्र मां सिर्षक मध्यमा लखवा माव से सिर्षक इटले पत्र लखनार पेडी ना नामने सर्नामानी जेके रिगतों दर्सावाई छे तेने सिर्षक तरीके उडखवा मावे छे तो सिर्षक अमेसा पत्र मां मध्यमा दर्सावान आ पद्धतीन यंदर तारीख चे ये पत्रनी जमणी बाजुए दर्शावाई चे प्रिजो बाग चे आंत्रिक सर्नामू आज है बाग चे तेने आंत्रिक सर्नामू केवा मावे चे अंत्रिक सर्नामू कोने कहवाई तो के पत्र मेडवनार व्यक्तिके पेडिना नाम अने सर्नामानी जे विगतो दर्शावाई छे ते अंत्रिक सर्नामू होई छे चे पत्र नी डादी बाजिव आ पधती में अंदर सवाई छे जरे आ भाग ने पत्र नो मुख्य भाग केवाई छे पत्र ना मुख्य भाग ने में त्रण भाग नी अंदर वेच्चा अने प्रारंभिक भाग अने मध्य भाग अने अंतिम भाग तरीके ओड़क्वा मावे छे के पत्र जे हेतू माटे लखवा मावे छे अने पत्र नौ हर्गपन केवाई छे के पत्र मां जे कर अबाभब तो दर्सावा मावे छे तेनी जिगत वाग रजूवात छे आ भाग मा करवा मावे छे तो पत्रनों मुक्य वाग 14 पच्छी समापन सही अनेहोद्ग सुदारेल ब्लोक सेली नी अंदर जमनी बाजु ये दरसावाई छे फुल ब्लोक सेली मा तमें जोई वर से कि समापन सही अनेहोद्ग दावी बाजू दर्सावाई छे तो तारिक समापन सही होत्दो सुधारेल ब्लोग से लिया थो तो प्रीफाइड ब्लोक सेली माँ जमनी बाजू ये दर्सावाई चे , परि नामें ब्लोब सो तो पत्र जम्री बाजू खाली लाग से डावी बाजू भर्चक लाग से जरे आमा पत्र छे ए बेलेंस लागे छे तंके जम्री बाजी खाली नथी लागे तंके तारिक समापन सही हो दो जम्री बाजू दर्सावाई छे तो पत्र लेखा के पत्र लगती वक्ते कारजी राखनी पड़ ब्लोग्ड, फुली ब्लोग्ड सेली नी अंदर टाइप इसने टाइपिंग करवा मा अनुकुरता रहे छे कंके धरिक वस्तु वो डादी बाज्यों थी लखाई छे चरे आमा तारीक समापन सही होदो जमनी बाज्यों लखाई छे फुल ब्लोग्ड सेली नी अंदर अल्प विरामचिनों नो उप्योग नती था तो जरे आप अध्याती मा विरामचिनों नो उप्योग कराई छे तो आचे मोडिफाइड ब्लोग्ड फोम जेने के वामा आवे छे हवे एक वस्तू बिजी कई दो थोड़ाक तो सुधारा साखे औने एक प्रिजो नमूनों साथो साथ चर्चा थाई जे अने तमने ख्यालावे अम तो बेज नमूना वो छे ए तमारे जानमा राखवाना छे एक नमूनों छे चर्ण गोणनी अंदर पुछाई तो तमारे आरिते लखवानों रेसे तमे नामनों दर्सावो तो पन चाले परन्तु आमा नाम एतला माटे दर्सावो छो के जेथी करिम तमने ख्यालावे काने सिद्शक के वाई अने तारिक के वाई अंतरिक सद्नामों स हवे आप अध्धती नी अंदर कितलिक बाबतों मां फिरफर थाई जासे हैसका मोडिफाइड ब्लोग्ड फोम छे एक आधेना खूछू तेनी जिग्याई ये नामा पी दवुछू चट्थू नामतू ध नोमा पोम चेने नोमा सेली तरीके पन पोड़कवामा आवे छे हवे आप अध्धती नी अंदर कितला को फिरफारों थाई जासे जेखास तमारे ध्यानमा राख्वाना आचे ओके मैं बाबतों अपज़ती नी अंदर नोमा सेली नी अंदर जैने वानी जे पत्र लखाई छे मैं चोख़ट पन करिया थी के आप अध्धती फुल ब्लोक सेली जेवीजे छे पन फुल ब्लोक सेली नी अंदर अने नोमा सेली मां मोड़ तफावत सून छे दरेक वस्तु और डाबी बाजुज लखा से फुल ब्लोक सेली नी अंदर संबोधन तो अमा संबोधन नो उपयोग नथी था तो अने खासकरी ने आप अद्धती नी अंदर समापन नो पन उप्योग नथी था तो मात्र सही अने होतो बेज वस्तु दर्शावा मां आवे छे समापन नो उप्योग छे संबोधन ने समापन आ सेमी मां उप्योग मां नथी लेवाती शिर्शक मध्यमा लखा से तारिक आंत्रिक सर्नाव पत्र नों मुख्य भागिनी दरेक लिटी ओ हांसियाने अडाडी ने डाबी बाजुए थी लखासे सही आने होतो पण पत्र ने डाबी बाजुए दर्सावा माल से तो आ सेली ने नोमा सेली तरीके ओड़कवा मावे छे तो आपनु प्रक्रणाई आपने पूरू करिये छे खासकरीने त्रिजू प्रक्रण आपने सरू करशू नवा वीडियो नी अंदल त्यारे आपने तेनी विगते चर्चा करशू